हेलो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Rooted Life के YouTube चनल में दोस्तों आज मैं आपको आसान तरीके से Photoshop में इमेज को सार्प करने के लिए बताऊंगा दोस्तों आपको इस इमेज में ठीक ठाक सार्पनेज दिख रहे होगी लेकिन अभी जो मैं सार्प करने के लिए आपको बताऊंगा इसके बाद जब आप इस इमेज को देखिएगा तो आप हैरान रह जाईएगा तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं तो सबसे पहले आप अपने फोटोशॉप में एक इमेज को इमपोर्ट कर लिजेगा उसके बाद इसकी एक कॉपी बना लिजेगा Ctrl J प्रेस करके कॉपी बना सकते हैं या फिर यहां से ड्रेग और डॉप करके एक कॉपी बना सकते हैं उसके बाद आपने जिस लेयर की कॉपी बनाई है उसको Smart Object में Convert कर देना है यहां से मैं Right Click किया है उसके बाद Smart Object में Convert किया इसके बाद आपको थोड़ा से इसको मैं Zoom कर लेता हूँ इसके बाद आपको यहां पर चलना है Filter में इसके बाद नीचे आपको एक Option मिलेगा Other का और उसी में मिलेगा आपको High Pass इसके बाद यहां से आपको Radius को आप अपने इमेज की पिक्सल के अनुसार Radius को बढ़ा कटा सकते हैं मैं यहां पर चार के यह पांच के करीब रखता हूँ After फिर से थोड़ा जूम कर लेते हैं Before After लेकिन दोस्तों यहां पर आप देखेंगे कि आपकी पूरी इमेज सार्फ हो गई है लेकिन कभी-कबार ऐसा होगा कि आपको सिर्फ और सिर्फ फेस पर सार्फनेश चाहिए होगी लेकिन यह जो कपड़े हैं Yellow कलर के इस पर सार्फनेश नहीं चाहिए होगी तो just आपको यहां से एक layer mask क्लिक कर देना है यहां पर layer mask पर मैंने क्लिक किया उसके बाद यहां से black color को रखना है और उपर से brush को ले लीजिए और जहां पर आपको sharpness नहीं चाहिए वहाँ पर इसको चला दीजिए यहां पर आप ध्यान रखिए यहां पर black होना चाहिए उसके बाद आप देखेंगे just इसको before after करके आप जब देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि यह जो कपड़े हैं यह sharp नहीं हुए तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया और अगर आप इस तरह के छोटे ट्रिक से हैरान हो गए मैं इसी तरह के और भी आपको Photoshop से related ट्रिक बताता रहूँगा चोटे चोटे ट्रिक बताऊंगा और हिंदी में बताऊंगा तो आप मारी चैनल को सब्सक्राइब कर लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजे कमेंट कर दीजे आपको क्या अच्छा लगा और आप क्या और जान इंस्टाग्राम तक पहुंच जाएगा मेरा इंस्टाग्राम का handle नीचे description में दिया हुआ है तो ठीक है अब रखते हैं phone मा किसी और दिन मिलेंगे ठीक है